दोस्तों, अगर आप जो है अपना pan Card बनाने की सोच रहे हैं और आप जो है सर्च कर रहे थे कि ऑनलाइन pan Card किस तरह से बनाया जाए, तो आप बिल्कुल सही वीडियो पे आए हैं। जी हाँ दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि आप जो है घर बैठे अपने मोबाइल से अपना pan Card किस तरह से बना सकते हैं, जिसमें कि आपका फोटो भी बढ़िया आएगा और आपका सिग्नेचर भी यहाँ पर आएगा और बहुत ही कम चार्ज पर एक सौ के मामूली से शुल्क पर आप जो है अपना pan Card बना पाएंगे। सो वीडियो में बने रहिए एंड तक और चैनल पर नए हो तो चैनल को भैया सब्सक्राइब कर लेना। आगे भी आपको जो है इसी तरह का कंटेंट हमारे चैनल के माध्यम से मिलता रहेगा।
तो दोस्तों उसके लिए सबसे पहले आपको जो है आपके मोबाइल के या लैपटॉप के किसी भी एक ब्राउजर में सर्च कर लेना है pan Card Apply Online, ठीक है ना। तो जैसे ही आप यहाँ पर सर्च करेंगे pan Card Apply Online, तो यहाँ पर आपके सामने nsdl का पहले ही नंबर का वेबसाइट आ जाएगा। आपको जो है इसको यहाँ से ओपन कर लेना है। अब जैसे ही आप इसको ओपन कर लेते हैं तो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस पेज ओपन हो जाएगा। इसका डायरेक्ट लिंक मैंने आपको जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप वहां से क्लिक करके भी इस वाले पेज पे आ सकते हैं। अभी दोस्तों यहां पर आपको जो है अप्लाई ऑनलाइन इस वाले ऑप्शन पे ही इसको सिलेक्ट रहने देना है, ठीक है ना। अगर आपका एप्लीकेशन बीच में किसी कारण से इंटरप्ट हो जाता है तो फिर आप जो है कंटिन्यू विद एप्लीकेशन नंबर के साथ में यहाँ पर आगे बढ़ सकते हैं। मतलब आप जो है एप्लीकेशन करते करते अगर मान लीजिए नेटवर्क एरर आ जाता है या किसी तरह का सर्वर एरर आ जाता है तो आप जो है अपने एप्लीकेशन को यहां से कंटिन्यू कर सकते हैं, जो आपको टोकन नंबर मिलता है उसके बेस पर, ठीक है ना। तो अभी हम जो है नया एप्लीकेशन कर रहे हैं तो हम जो है इसको अप्लाई ऑनलाइन वाले बटन पे क्लिक रहने देंगे। यहाँ पर आपको एप्लीकेशन टाइप में सेलेक्ट कर लेना है new PAN Indian citizen form number 49A, ठीक है ना। उसके बाद यहाँ पर आपको कैटेगरी में सेलेक्ट कर लेना है इंडिविजुअल। उसके बाद आप स्क्रॉल डाउन करके नीचे की तरफ आएंगे, यहाँ पर आपको जो है एप्लीकेंट की इन्फॉर्मेशन देनी रहेगी, जिसमें कि आपको टाइटल यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है, जिसमें श्री श्रीमती आप जो है यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पर आपको जो है लास्ट नेम एंटर करना है, जो भी आपका सरनेम है वो आप यहाँ पर एंटर करेंगे। फर्स्ट नेम में आप जो है अपना नाम लिखेंगे और मिडिल नेम में अगर जैसे मान लीजिए कुमार वगैरह आप कुछ मिडिल नेम लगाते हैं तो आप यहाँ पर एंटर करेंगे, अदरवाइज ये मैंडेटरी नहीं है। डेट ऑफ बर्थ आपका जो आधार कार्ड में लिखा है उसके अकॉर्डिंग आप अपना डेट ऑफ बर्थ डालेंगे। ईमेल आईडी आप यहाँ पर एंटर करेंगे, मोबाइल नंबर आप यहाँ पर एंटर करेंगे। उसके बाद आपको जो है टर्म कंडीशन को यहाँ पर चेकमार्क करना है, इस वाले कैप्चा को यहाँ पर फिल करेंगे एंड सबमिट वाले बटन पे क्लिक करेंगे। तो जैसे ही आप सबमिट वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको जो है टोकन नंबर मिल जाएगा, जैसे कि आप देख सकते हैं। इस टोकन नंबर का आपको जो है नोट करके रख लेना है। उसके बाद आपको जो है कंटिन्यू विद एप्लीकेशन फॉर्म इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। अभी जैसे कि आप देख पा रहे हैं आपके सामने इस तरह का इंटरफेस पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको जो है सबसे पहले आपके डॉक्यूमेंट का केवाईसी रिलेटेड आपको पूछा जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पर आप जो है तीन तरीके से डॉक्यूमेंट सबमिट कर सकते हैं। एक तो यहाँ पर आप ई केवाईसी के द्वारा कर सकते हैं, जिसमें कि आपको कस्टमर का जो pan Card आएगा उस पर आपको जो है कस्टमर के सिग्नेचर देखने के लिए नहीं मिलेंगे। तो इस कंडीशन में आपको जो है उन्हीं लोगों का अप्लाई करना है जो कि अंगूठा लगाकर अपना pan Card बनवाना चाहते हैं, ठीक है ना। तो आप जो है उनका यहाँ पर कर सकते हैं।
जो भी लोग जो है अपने pan Card पर सिग्नेचर चाहते हैं तो उनको जो है यहाँ पर सिग्नेचर वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करना होगा। Submit scan image through e sign, ठीक है ना। यहाँ पर आपको किसी भी तरह का डॉक्यूमेंट भेजने की जरूरत नहीं है, लेकिन आप यहाँ पर अपना सिग्नेचर और फोटो जो है आप मैनुअली अपडेट कर सकते हैं। उसके बाद forward application document physically physically document भेजने के लिए आप इस वाले ऑप्शन पे जा सकते हैं, जिसके लिए कि मैं आप लोगों को रिकमेंड नहीं करूंगा। आप जो है यहाँ पर सेकंड वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद आपको जो है स्क्रॉल डाउन करके नीचे की तरफ आना है। यहाँ पर आपसे पूछा जाएगा कि आप जो है फिजिकल pan Card की रिक्वायर्ड रखते हैं तो आपको यस करना है। अगर आप गलती से भी इसको नो कर देते हैं तो जो pan Card आपको आपके एड्रेस पर भेजा जाता है, जो फिजिकल pan Card, वो आपको नहीं मिलेगा। तो आपको इसको यस पर ही टिक मार्क रहने देना है। उसके बाद आपको यहाँ पर आपके आधार कार्ड के लास्ट के फोर डिजिट इंटर कर देना है, ठीक है ना। उसके बाद यहाँ पर आपका एज पर आधार कार्ड पे क्या नाम लिखा था वो नाम आपको लिख देना है। उसके बाद आप स्क्रॉल डाउन करके नीचे की तरफ आएंगे, यहाँ पर आपको कैंडिडेट की सारी इंफॉर्मेशन दिखाई देगी जो कि आपने फ्रंट पेज पे डाली थी, ठीक है ना। यहाँ पर आपको ओनली जेंडर सिलेक्शन करना रहेगा, तो आप यहाँ पर जेंडर सिलेक्ट कर लीजिए, मेल फीमेल। उसके बाद आप जो स्क्रॉल डाउन करके नीचे की तरफ आएंगे, यहाँ पर आपसे पूछा जाएगा कि आपका और भी कोई नाम है, इसके अलावा आप सिंपली इसको नो करेंगे। उसके बाद आप स्क्रॉल डाउन करके नीचे की तरफ आएंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको डिटेल ऑफ पेरेंट्स, मतलब जो अप्लीकेंट है उसके पेरेंट की डिटेल देनी रहेगी, जिसमें फादर्स नेम देना रहेगा आपको यहाँ पर, ठीक है ना। लास्ट नेम में आप सरनेम लिखेंगे, फर्स्ट नेम में जो है आप फादर्स नेम लिखेंगे, मदर्स नेम भी आप उसी तरह से दे सकते हैं। वैसे ये ऑप्शनल है, अगर आप देना चाहें तो दे सकते हैं, अदरवाइज ये मैंडेटरी नहीं है, ठीक है ना। अब यहाँ पर आपसे पूछा जाएगा कि आप जो है pan Card पर किसका नाम प्रिंट करवाना चाहते हैं, पिता का, तो आप यहाँ पर पिता का सिलेक्ट करेंगे। लेकिन काफी सारे केसेस में लोग जो है माता का नाम भी प्रिंट करवाना चाहते हैं, तो अगर आप माता का नाम यहाँ पर प्रिंट करवाना चाहते हैं तो उस कंडीशन में आपको यहाँ पर माता के नाम की डिटेल देनी रहेगी और यहाँ पर आपको मदर्स नेम को सिलेक्ट करना होगा। हमारे केस में हम जो है पिता का नाम ही रखना चाहते हैं तो हम यहाँ पर इसको सिलेक्ट रहने देंगे। उसके बाद नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक करेंगे। अभी दोस्तों यहाँ पर आपको जो है सोर्स ऑफ इनकम बताना रहेगा, जिसमें कि अगर सैलरीड पर्सन है तो आप सैलरी को सिलेक्ट करेंगे। इनकम फॉर बिजनेस, अगर आपका बिजनेस से इनकम आता है तो आप बिजनेस वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे। अगर मान लीजिए आपका कोई इनकम नहीं है तो उस कंडीशन में आप नो इनकम वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे। अभी आपको जो है स्क्रॉल डाउन करके नीचे की तरफ आना है, यहाँ पर आपको जो है रेसिडेंस वाले ऑप्शन पर सिलेक्ट करना है। उसके बाद आप यहाँ पर अपना रेसिडेंस एड्रेस डालेंगे, तो जो भी आपका एड्रेस है आप डालेंगे यहाँ पर, ठीक है ना। अब आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन करके आ जाना है, यहाँ पर आपसे आपका ऑफिस एड्रेस पूछा जाएगा, ठीक है ना। अब दोस्तों मान लीजिए यहाँ पर अगर आप किसी भी तरह का इनकम नहीं भरते हैं, जैसे नो इनकम वाले ऑप्शन को अगर सिलेक्ट करते हैं तो आपको ऑफिस एड्रेस भरने की आवश्यकता नहीं है, आपको डायरेक्टली स्क्रॉल डाउन करके नीचे की तरफ आ जाना है। यहाँ पर अब आपको सबसे पहले अपना कंट्री कोड सिलेक्ट कर लेना है, जैसे कि हम इंडिया से हैं तो यहाँ पर हम जो है अपना कंट्री कोड सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद एसटीडी कोड अगर आपके पास है तो आप डालेंगे, अदरवाइज मैंडेटरी नहीं है। टेलीफोन नंबर जो आपने स्टार्टिंग में प्रोवाइड किया था आपका मोबाइल नंबर, वो आपको यहाँ पर शो कर दिया जाएगा। ईमेल आईडी आपका यहाँ पर जो आपने स्टार्टिंग में फिल किया था वो आ जाएगा। आपको सिंपली नेक्स्ट वाले बटन पर क्लिक कर देना है। अब दोस्तों यहाँ पर आपके सामने एओ कोड की डिटेल देने का ऑप्शन आ जाएगा, जिसमें कि आपका एरिया कोड क्या है, एओ टाइप क्या है, रेंज कोड क्या है या आपका एओ नंबर क्या है। तो यहाँ पर अगर आपको ये नहीं पता है तो आपको सिंपली करना क्या होगा, यहाँ पर आप इंडियन सिटीजन को सिलेक्ट करेंगे, आपका जो भी स्टेट है आप उसको यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे।
सिटी आपका जो भी आप उसको यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे, जो भी आपका डिस्ट्रिक्ट है, एंड फेज वाले बटन पे क्लिक करेंगे। तो जैसे ही आप फेज वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं आपका कंप्लीट डिस्क्रिप्शन यहाँ पर आ जाएगा, जिसमें आपका area code, AO type, range code, AO number, सारी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पर मिल जाती है। आप इसको यहाँ पर टिक मार्क करेंगे तो जैसे ही आप टिक मार्क करेंगे तो ये इन्फॉर्मेशन ऑटोमेटिकली यहाँ पर फिल कर दी जाएगी। अभी आपको स्क्रॉल डाउन करके नीचे की तरफ आना है, यहाँ पर आपको नेक्स्ट वाले बटन पर क्लिक कर देना है। अब दोस्तों जैसे ही आप नेक्स्ट वाले बटन पर क्लिक करोगे तो अब आपको जो है डॉक्यूमेंट की डिटेल देनी रहेगी यहाँ पर। तो यहाँ पर आप जो है कौन सा डॉक्यूमेंट देना चाहते हैं, प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी में आपको यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है। आपके पास में यहाँ पर काफी लंबी लिस्ट है, जो भी डॉक्यूमेंट आपके पास है वो आप यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हैं। हम आधार कार्ड देना चाहते हैं तो हमने यहाँ पर आधार कार्ड को सिलेक्ट कर लिया है। उसके बाद प्रूफ ऑफ एड्रेस में आप कौन सा डॉक्यूमेंट देना चाहते हैं तो काफी लंबी लिस्ट आ जाएगी, वैसे के वैसे ही हम यहाँ पर आधार कार्ड को सिलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद यहाँ पर proof of date of birth में आपको कौन सा डॉक्यूमेंट देना है तो यहाँ पर भी आपको जो है आधार कार्ड की इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी, तो आप जो है आधार कार्ड को यहाँ पर सिलेक्ट कर लेंगे। दोस्तों यहाँ पर डिक्लेरेशन का फॉर्म आ जाएगा, यहाँ पर आपका नाम आपको दिखाई देगा, यहाँ से आपको डिक्लेरेशन में हर सेल्फ हिमसेल्फ को सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आप स्क्रॉल डाउन करके नीचे की तरफ आएंगे, यहाँ पर आपको आपके प्लेस का नाम एंटर कर देना है, जो भी आपके गांव प्लेस का नाम है, जिस डेट में आप अप्लाई कर रहे हैं वो डेट आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगी। अभी दोस्तों यहाँ पर आपके सामने अपलोड डॉक्यूमेंट का ऑप्शन आ जाएगा, जिसमें आपका फोटो आपको यहाँ पर अपलोड करना है, सिग्नेचर आपको यहाँ पर अपलोड करना है और एक डॉक्यूमेंट आपको यहाँ पर अपलोड करना है जो कि 300 केबी का होना चाहिए। जो भी आपका सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट है जैसे कि आधार कार्ड आपको यहाँ पर लगाना होगा। अभी दोस्तों फोटो अपलोड करने के लिए आपको यहाँ प्लस वाले आइकन पे क्लिक करना है, जहां कहीं भी आपने अपना फोटो रखा है या कैंडिडेट का फोटो रखा है आप उसको सिलेक्ट करेंगे। इस तरह से आप यहाँ पर फोटो सिलेक्ट करेंगे, आपको सिंपली अपलोड वाले बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप अपलोड करते हैं तो आपका फोटो यहाँ पर इस तरह से अपलोड कर दिया जाएगा, ठीक है ना। अब आपको सिग्नेचर अपलोड करना है, उसके लिए आप प्लस वाले बटन पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको जो है सिग्नेचर को सिलेक्ट करना है, ओपन वाले बटन पे क्लिक करेंगे एंड अपलोड वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो आपका सिग्नेचर भी यहाँ पर अपलोड कर दिया गया है। अब दोस्तों हमारे पास जो पीडीएफ फाइल है, ये वाला जो फाइल है, अगर हम इसकी प्रॉपर्टी देखेंगे तो ये 900 केबी का है, ठीक है ना। तो लेकिन यहाँ पर आप 900 केबी का अपलोड नहीं कर सकते, जैसे कि आप देख रहे हैं 900 केबी का ये पीडीएफ है। अब यहाँ पर आप जो है 900 केबी का अपलोड तो नहीं कर सकते, तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, यहाँ पर आपको जो है किसी भी एक ब्राउजर में पीडीएफ कंप्रेसर सर्च कर लेना है। यहाँ पर आपको पहला ही ऑप्शन मिल जाएगा, आप इसको यहाँ पर ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद आप यहाँ सिलेक्ट पीडीएफ फाइल इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर जो पीडीएफ फाइल आपका है, ठीक है ना, उसको आपको यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद ओपन वाले बटन पे क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपको कंप्रेस पीडीएफ का एक ऑप्शन मिलेगा, आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है, तो आपकी जो फाइल है कंप्रेस हो जाएगी। अब दोस्तों जैसी आपकी फाइल यहाँ पर कंप्रेस हो जाएगी, आपको डाउनलोड कंप्रेस पीडीएफ का एक ऑप्शन मिल जाएगा, आपको सिंपली यहाँ पर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक कर देते हैं तो अब आपको जो फाइल मिलेगी वो आपको एक सौ तिहत्तर केबी की मिलेगी, जो कि इजीली यहाँ पर अपलोड कर दी जाएगी। अभी जो हमारी फाइल थी यहाँ पर डाउनलोड हो चुकी है, जैसे कि आप देख रहे हैं डाउनलोड सेक्शन में हमारी फाइल आ चुकी है। अब हमको चले जाना है वापस से इसी वाले पेज पर। यहाँ पर हमको जो है प्लस वाले बटन पे क्लिक करना है। प्लस वाले बटन पे क्लिक करने के बाद आपको जाना है डाउनलोड वाले सेक्शन में, जो पीडीएफ अभी हमने डाउनलोड किया है उसी को यहाँ पर सिलेक्ट करना है, ओपन वाले बटन पे क्लिक करना है एंड यहाँ पर आपको जो है अपलोड वाले बटन पे क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप अपलोड वाले बटन पे क्लिक कर देते हैं तो आपकी जो पीडीएफ फाइल है यहाँ पर अपलोड कर दी जाएगी सक्सेसफुली। जैसे कि आप देख रहे हैं जो हमारी पीडीएफ फाइल यहाँ पर अपलोड हो चुकी है।
अब आपको क्या करना है, सबमिट वाले बटन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों जैसे ही आप सबमिट वाले बटन पे क्लिक कर देते हैं तो अब स्टार्टिंग में जो है हमसे आधार कार्ड के फोर डिजिट मांगे गए थे लास्ट वाले, यहाँ पर आपको एट डिजिट स्टार्टिंग वाले इंटर कर देना है कंफर्मेशन के लिए। उसके बाद आपको जो स्क्रॉल डाउन करके नीचे की तरफ आना है तो यहाँ पर आपको जो है आपके कंप्लीट फॉर्म का रिव्यू दिखाया जाएगा। मैंने इसको सिक्योरिटी पर्पज से ब्लर किया है, आप इसको यहाँ पर कंप्लीट चेक कर लेंगे कि आपके फॉर्म में किसी भी तरह की कोई कमी तो नहीं है, ठीक है ना। अगर आपको फॉर्म में किसी भी तरह की कमी लगती है तो यहाँ पर आप जो है एडिट वाले बटन पे जाकर उसको एडिट कर सकते हैं। अदरवाइज आपको सिंपली यहाँ से प्रोसीड वाले बटन पे क्लिक कर देना है। तो हमारा फॉर्म जो है हमने सक्सेसफुली सही से फिल किया है। यहाँ पर हम जो इसको प्रोसीड वाले बटन पे क्लिक कर देंगे तो अब आपको जो है रिडायरेक्ट कर दिया जाएगा पेमेंट मोड में। यहाँ पर आपको जो है पेमेंट करना रहेगा तो आपको जो है ऑनलाइन पेमेंट वाले सेक्शन को सिलेक्ट कर लेना है। जैसे ही आप यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे तो यहाँ पर आपको एक सौ छह रुपये नब्बे पैसे का पेमेंट करना रहेगा, जो कि आप खुद से ही कर सकते हैं। आपको स्क्रॉल डाउन करके नीचे की तरफ आना है, टर्म एंड कंडीशन को एग्री करना है, प्रोसीड टू पेमेंट वाले बटन पे क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपको जो है कंफर्म पेमेंट का ऑप्शन शो होगा, आपको पे कंफर्म वाले बटन पे क्लिक करना है। अभी यहाँ पर आपके सामने इस तरह का एक क्यूआर कोड आ जाएगा, तो आप चाहें तो इसको स्कैन करके भी पेमेंट कर सकते हैं, जैसे कि फोन पे, गूगल पे, किसी भी माध्यम से, या भीम यूपीआई के माध्यम से भी आप कर सकते हैं। अगर आपके पास में नेट बैंकिंग है तो आप जो है नेट बैंकिंग के साथ भी इस पेमेंट को कर सकते हैं। तो हम जो है नेट बैंकिंग का यूज करेंगे, आप चाहें तो इस क्यूआर कोड को स्कैन करके भी कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर नेट बैंकिंग को सिलेक्ट कर लिया है। उसके बाद हम जो है जो भी आपका नेट बैंकिंग है उसको आप सिलेक्ट करेंगे, पे वाले बटन पे क्लिक करेंगे। तो दोस्तों जैसे ही आप यहाँ पर पेमेंट कर देते हैं तो आपके सामने इस तरह का प्रोसेस होगा, जैसे कि आप देख रहे हैं, ठीक है ना। अभी आपको इस वाले पेज को रिफ्रेश भी नहीं करना है, कुछ भी नहीं करना है, थोड़ा सा वेट करना है। तो आपके सामने इस तरह का पेमेंट रिसिप्ट आ जाएगा, जैसे कि आप देख सकते हैं। सबसे पहले आपको जो इसका स्क्रीनशॉट ले लेना है, उसके बाद आपको स्क्रॉल डाउन करके नीचे की तरफ आना है, कंटिन्यू वाले बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप कंटिन्यू वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको आधार ऑथेंटिकेशन का प्रोसेस करना रहेगा, तो आपको स्क्रॉल डाउन करके नीचे की तरफ आना है, टर्म कंडीशन को एग्री करना है एंड ऑथेंटिकेट वाले बटन पे क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपको जो है ओटीपी ऑथेंटिकेशन के लिए कहा जाएगा, आपको यहाँ पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपके सामने इस तरह का इंटरफेस पेज ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, आपका जो मोबाइल है उस पर एक ओटीपी भेजा गया है, तो ओटीपी आपको यहाँ पर इंटर करना होगा। अगर आपको ओटीपी नहीं जाता है तो आप जनरेट ओटीपी वाले बटन का यूज करके दोबारा से ओटीपी को जनरेट कर सकते हैं। तो अभी आपको यहाँ पर 10 मिनट का टाइम मिलेगा, टू अटेम्प्ट्स मिलेंगे आपको यहाँ पर रीजनरेट ओटीपी करने के लिए। तो ओटीपी आपको यहाँ पर इंटर कर देना है। उसके बाद आप जो है सबमिट वाले बटन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको ई साइन का प्रोसेस आ जाएगा, तो आपको कंटिन्यू विद ई साइन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पर आपके सामने इस तरह का इंटरफेस पेज ओपन हो जाएगा। सबसे पहले आपको टर्म को एग्री करना है, यहाँ पर आपको अपना आधार नंबर इंटर करना है एंड सेंड ओटीपी वाले बटन पे क्लिक कर देना है। अब दोस्तों यहाँ पर आपका जो आधार के साथ में रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है उस पर आपको जो है एक ओटीपी भेजा जाएगा आधार ऑथेंटिकेशन के लिए, ई साइन के लिए। वो ओटीपी आपको जो है यहाँ पर इंटर कर देना है एंड वेरीफाई ओटीपी वाले बटन पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं आपका सक्सेसफुल वेरिफिकेशन हो जाता है, ठीक है ना। अगर आपको यहाँ पर ओटीपी वेरिफिकेशन एरर आ रहा है तो आप दो बार उसको वेरीफाई करेंगे, ठीक है ना। आपको घबराना नहीं है, आपका जो है रिजेक्ट नहीं होगा, आपको थोड़ा सा वेट करके उसी ओटीपी के साथ में आपको जो है सबमिट करना है, वेरीफाई करना है, ठीक है ना। तो अभी आप देख रहे हैं कि हमारा जो एक्नॉलेजमेंट रिसिप्ट है यहाँ पर आ चुका है, जिसको कि आप अपना डेट ऑफ बर्थ डाल के यहाँ पर ओपन कर सकते हैं। जैसे ही आप अपना डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर इंटर करेंगे, ओके वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको जो है आपका एक्नॉलेजमेंट का कंप्लीट फॉर्म मिल जाएगा। आप जो है इसको यहाँ पर चेक कर सकते हैं इस तरह से, ठीक है ना। जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पर कंप्लीटली आपका फॉर्म आपको दिखाया जाएगा एंड यहाँ पर जो डॉक्यूमेंट आपने सबमिट किए थे वो डॉक्यूमेंट भी आपको दिखाया जाएगा जिसको आपने यहाँ पर लगाया था। जैसे कि हमने आधार कार्ड लगाया था तो हमारा आधार कार्ड भी यहाँ पर आ चुका है। आपका यहाँ पर एप्लीकेशन सक्सेसफुली सबमिट हो चुका है। अब आपका जो ई pan card है दो से तीन घंटे पे जो भी आपका ईमेल आईडी आपने प्रोवाइड किया है वहां पर आपको भेज दिया जाएगा। और जो आपका फिजिकल pan card है दस से पंद्रह दिन के अंदर आपका जो पोस्टल एड्रेस आपने प्रोवाइड किया है उस एड्रेस पर आपको डिलीवर्ड कर दिया जाएगा।
तो दोस्तों इस तरह से आप जो है अपना ऑनलाइन pan card के लिए एप्लीकेशन कर सकते हैं। जब आप यहां से अप्लाई कर देते हैं तो एक से दो घंटे के अंदर जो भी ईमेल आईडी आपने प्रोवाइड किया है उस पर आपको जो है ई pan card भेज दिया जाएगा और आपका जो फिजिकल pan card है दस से पंद्रह दिन में आपके होम एड्रेस पर आपको डिलीवर कर दिया जाएगा। उम्मीद करता हूं कि आज का वीडियो आप सभी के लिए काफी ज्यादा इन्फॉर्मेटिव रहा होगा। तो अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा और चैनल पर नए हो तो इसी तरह की गवर्नमेंट से रिलेटेड स्कीम के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना भी बिल्कुल ना भूले। तो आज के लिए इतना ही, मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में किसी नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।